Hello everybody, कैसे हो आप लोग? बढ़िया? और पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक चल रहा है ना आप लोग का? सही हो ना आप लोग? तो आप लोग बस इस कोरोना काल में मोटिवेटेड रहिए, ठीक है? अपने पढ़ाई में बिजी रहिए। पढ़ाई में वैसे भी बिजी रहिएगा तो इस सब का टेंशन नहीं आएगा, ठीक है? क्योंकि टेंशन अगर करना है तो अपने फ्यूचर का कीजिए, आने वाला कल का कीजिए। और आज हम लोग जो क-, पढ़ने वाले हैं क्लास में, वेक्टर में, ये रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, किसी वेक्टर को कैसे हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं कोऑर्डिनेट एक्सिस में, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट एक्सिस में, ठीक है। उससे पहले हम लोग पढ़ेंगे जो किसी भी प्लेन में कोई भी ऑब्जेक्ट और कोई भी बॉडी किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और उसका जो लिखने का तरीका है, that will we, we will discuss here. Okay, see here, हम लोग, आप प्लीज़ आप लोग लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। आप अगर आप अभी टेंथ पास करके आए हो तो ये चीज़ बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, ये आपको आना चाहिए। और ये चीज़ आपको जो क्वेश्चन में डायरेक्ट लिखा रहेगा और उस समय में जब आपको ये पता नहीं होगा तो आप उन, उन चीज़ों को समझ ही नहीं सकते। दैट्स वाई छोटा छोटा पॉइंट वाइज मैं ऐसे ऐसे पॉइंट को हिट कर रहा हूँ जिससे आपको डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स को एनालाइज करने में, समझने में आसानी हो। तो देखिए, सबसे पहली बात कि मान लो, देखो यहाँ पे ऐसे हम लोग लेते हैं, जो हमारा मैप होता है उसको हम लोग कुछ इस टाइप से एक प्लेन में लिखते हैं। ऊपर नॉर्थ लेते हैं, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ई फॉर ईस्ट और डब्ल्यू फॉर वेस्ट, ठीक है। अब देखो कि मान लो कोई आदमी किधर कहीं से किसी भी एक्सिस से, मतलब ईस्ट से नॉर्थ जा रहा है या साउथ से वेस्ट जा रहा है या साउथ के या साउथ के तरफ जा रहा है या वेस्ट की ओर जा रहा है या नॉर्थ की ओर जा रहा है, तो इसको टेक्निकल लैंग्वेज में और फिजिक्स के लैंग्वेज में कैसे लिखा जाता है, ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। यही चीज़ें आपको क्वेश्चंस में दिया होगा और अगर आपको ये पता नहीं होगा तो आप गलती करके आओगे, ठीक है। तो रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर से पहले ये चीज़ें आपको समझ आनी चाहिए। देखो, कभी भी कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट और कोई भी आ-, कोई भी मूविंग बॉडी अगर डायरेक्ट बोला जाए आपको due north, due north, due north, due north का मतलब हुआ कि डायरेक्ट वो इस लाइन की ओर जा रहा है, ठीक है। ड्यू नॉर्थ ये हो गया ड्यू नॉर्थ। इसी तरह जब ड्यू, ड्यू ईस्ट दिया हो, मतलब ईस्ट की ओर जा रहा है, पूरब की ओर जा रहा है, ईस्ट मतलब पूरब, इस लाइन की ओर, ये पूरब है ना, ईस्ट इधर की ओर जा रही है, तो इसको डायरेक्ट इस लाइन के अलॉन्ग, पूरब वाली जो ईस्ट वाली लाइन है उसके अलॉन्ग, ठीक है। इसी तरह आप देखो, अगर दिया हो ड्यू वेस्ट, इसका मतलब हुआ कि वेस्ट की ओर जा रहा है, इधर की ओर, वेस्ट वाली लाइन के लोग इधर, कंप्लीट वेस्ट, इसका मतलब हुआ कंप्लीटली वेस्ट। इसका भी मतलब हुआ ड्यू नॉर्थ का कंप्लीटली नॉर्थ, ड्यू ईस्ट का कंप्लीटली ईस्ट, मतलब ईस्ट की ओर पूरा एकदम, थोड़ा भी इधर उधर नहीं, ईस्ट से इधर उधर कहीं भी नहीं, डायरेक्ट ईस्ट की ओर ऐसे, ठीक है। अब देखो ड्यू साउथ, ड्यू साउथ, इसका भी मतलब हो गया ये साउथ की ओर, कंप्लीटली साउथ की ओर, साउथ जो डायरेक्शन है नीचे की ओर, वर्टिकल डाउनवर्ड, उस, अ, इस डायरेक्शन में, वर्टिकल डाउनवर्ड एक्चुअली नहीं बोल सकते हो क्योंकि इस सबको हम लोग एक वर्टिकल प्लेन में लिए हैं, लेकिन एक्चुअली में ये चीज़ जो होता है ना, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है ये, ठीक है। इस हॉरिजॉन्टल प्लेन में हम लोग ये डिस्कस कर रहे हैं, ये बोर्ड के हॉरि-, इस बोर्ड को एज ए हॉरिजॉन्टल प्लेन आप एज्यूम करो, ठीक है। तो ये क्या है, नीचे की तरफ, बोर्ड के प्लेन में बोल सकते हो कि ये नीचे की तरफ है, बट ये एक्चुअल में जो प्लेन है ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से हम लोग डिस्कस करेंगे। <clears throat> अगर मान लो कि आ, अब ये हमारा तो हो गया कि ड-, अ, अगर कंप्लीटली नॉर्थ जाए, कंप्लीटली वेस्ट जाए, कंप्लीटली ईस्ट जाए, कंप्लीटली साउथ जाए, तो कुछ इस टाइप से रिप्रेजेंट करेंगे। उसको क्या बोला जाता है, due north, due east, due west and due south, ठीक है। अगर आपको बोला जाए, अगर आपको बोला जाए, अगर कोई, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट और कोई बॉडी, कोई आदमी या कोई भी चीज़ अगर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, इसका मतलब ये होता है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन का कि कुछ इस टाइप से जा रहा है, और नॉर्थ ईस्ट, ईस्ट डायरेक्शन का मतलब हो गया कि ये 45 डिग्री से पे ऐसे जा रहा है, दोनों से 45 ये होगा तो ये भी 45 होगा नॉर्थ, अ, ईस्ट वाले लाइन से, तो नॉर्थ ईस्ट तो ये क्या हो जाएगा 45 डिग्री। इसी तरह आपको नॉर्थ वेस्ट होगा तो क्या इसका भी मतलब क्या, ये क्या होगा, ये क्या होगा 45 डिग्री, ये 45 डिग्री, ये क्या हो गया नॉर्थ वेस्ट अगर बोला जाएगा तो ये इसका मतलब कुछ ये हुआ 45 डिग्री, मतलब एकदम बीचों बीच जा रहा है ये नॉर्थ और ईस्ट से। नॉर्थ ईस्ट का मतलब बीचों बीच जा रहा है, मतलब 45 डिग्री के एंगल पे जा रहा है। उसी तरह नॉर्थ वेस्ट का मतलब हो गया कि नॉर्थ और वेस्ट से ये बीचों बीच जा रहा है एकदम, मतलब 45 डिग्री के एंगल पे जा रहा है। ठीक इसी तरह ये अगर जो लाइन यहाँ पे, अब इसको हम लोग रब करते हैं, आई थिंक इतना आप लोग लिख लिए होंगे। देखो अगर दिया हो यहाँ पे साउथ वेस्ट और वेस्ट, वेस्ट साउथ, इसका भी मतलब हो गया ये 45 डिग्री, 45 डिग्री बनाते हुए दोनों से जाएगा, ठीक है। ये क्या हो गया साउथ वेस्ट और वेस्ट साउथ, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है, दोनों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो ठीक, इसको भी हटाते हैं। और ये लाइन जो बत, बताएगी 45 डिग्री से होगा, ये भी 45 डिग्री हो जाएगा फिर। और ये इसको हम लोग बोल सकते हैं साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट, ठीक है, और ईस्ट साउथ कुछ भी बोल सकते हो, ईस्ट साउथ या साउथ ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट या ईस्ट नॉर्थ। इसका मतलब ये हो गया, मतलब 45 डिग्री पे जा रहा है उसके आ, मतलब इसके साथ, ईस्ट के साथ और नॉर्थ के साथ, अगर ये नॉर्थ ईस्ट है तो। और इसी तरह अगर साउथ ईस्ट है तो 45 डिग्री से जा रहा है, फोर्टी, 45 डिग्री किधर है, नॉर्थ की, साउथ की ओर है। और बोल सकते हैं अगर साउथ ईस्ट है, आ, हाँ <clears throat> देखो एक चीज़ और, ये इतना आपको आ गया, ये समझ में आ गया। अब देखो इसमें भी अब कुछ वेरिएशन हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट मतलब ये 45 डिग्री है ईस्ट से नॉर्थ, इसका मतलब हो गया, ठीक है। अब देखो इसका अगर टेक्निकली देखो, साउथ ईस्ट मतलब ये साउथ से जो है 45 डिग्री है साउथ, ये देखो साउथ ईस्ट का मतलब हो गया ये साउथ में है, ईस्ट से, ईस्ट डायरेक्शन से, ईस्ट वाले लाइन से साउथ में कितना डिग्री है, 45 डिग्री साउथ ईस्ट का मतलब ये टेक्निकल लैंग्वेज। बाकी अभी और समझ में आएगा जब इसको अदर देन हम लोग 45 डिग्री लेते हैं, अगर अदर देन 45 डिग्री हो तो उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। बट अगर यहाँ पे फिर देखो ये साउथ वेस्ट मतलब ये क्या है, साउथ वेस्ट से जो है 45 डिग्री साउथ में है। देखो वेस्ट से 45 डिग्री साउथ में है, और इसको ऐसे भी लिख सकते हो वेस्ट साउथ, मतलब वेस्ट है, वेस्ट में 45 डिग्री गया है साउथ से, वेस्ट में 45 डिग्री गया है साउथ से, और या वेस्ट में 45 डिग्री पे है वो, ठीक है। बट इसको ऐसे लिखा जाता है साउथ वेस्ट। बाकी अगर 45 डिग्री, अगर 45 डिग्री ये हुआ तो ये भी 45 डिग्री हुआ, तो इसको कैसे भी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट क्योंकि दोनों 90 पे है ना, होता है ना, हर जो मतलब साउथ वे, और वेस्ट हुआ, south, south and west and east and south and north and east, सब क्या है एक दूसरे से क्या है 90 डिग्री पे है। तो उस केस में क्या हो रहा है, नॉर्थ और ईस्ट ये भी 90 डिग्री पे, इस केस में अगर एक 45 हुआ तो एक 45 आ जाता है, तो उससे फर्क नहीं पड़ता है आपको कैसे भी लिख दो इसको। बट ये अदर देन 45 डिग्री हो, मतलब ये डायरेक्ट ऐसा नहीं हो नॉर्थ ईस्ट सिर्फ नहीं हो, साउथ ईस्ट ना हो, साउथ वेस्ट ना हो, नॉर्थ वेस्ट ना हो, तो उसको कैसे लिखेंगे, कैसे करेंगे, तो ये आप समझ में आएगा आप लोग को, ठीक है। तो देखो आप लोग ये इतना समझ लेना कि अगर डायरेक्ट नॉर्थ ईस्ट लिखा हो तो उसका मतलब होता है 45 डिग्री पे, और किसी से भी ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब हमारा नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट ये सारा क्या है परपेंडिकुलर है एक दूसरे के ऊपर, ये डायरेक्शंस जो है एक दूसरे से परपेंडिकुलर होता है, दैट्स, दैट्स वाई एक अगर 45 हुआ तो दूसरा भी 45 आता है, दैट्स वाई प्रॉब्लम कुछ नहीं होता। बट अब देखो ये क्या हो गया हमारा? ईस्ट, ये क्या हो गया? वेस्ट, ये क्या हो गया? नॉर्थ, और ये क्या हो गया? साउथ, ठीक है। अगर वो 45 डिग्री पे नहीं है, अगर मान लो ये कुछ इस टाइप से है 30 डिग्री, तो इसको कैसे लिखेंगे, इसके लिखने का तरीका क्या होगा और इसको किस तरह से लैंग्वेज में हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान से देखना, इसको लिखा जाता है 30 degree north, 30 degree north of east. इसको लिखा जाता है 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, मतलब नॉर्थ में ये 30 डिग्री है ईस्ट वाले लाइन से, ठीक है। उससे पहले भी हम बताए थे आप लोगों को 40, इसमें डायरेक्ट नॉर्थ ईस्ट वाले में, डायरेक्ट साउथ वेस्ट में, बट उसमें फ़र्क क्यों नहीं पड़ रहा था, क्योंकि ये जो 45 होता था ये भी 45 आ जाता था, बट यहाँ पे अब नहीं होगा। अगर ये 30 है और गलती से आप उल्टा सोच लिए तो ये 60 आ जाएगा और आपका जो कैलकुलेशन है वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ सावधानी रखना है, ठीक है। दैट्स वाई हम, मैं आप लोगों का कोरिलेट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखो, ये इसको क्या लिखेंगे, 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट। ठीक इसी तरह अगर मान लो ये 37 डिग्री है तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, 37 डिग्री है। देखो ये किससे है 37 डिग्री, सबसे पहले देखो जिस डायरेक्शन में है उसको पहले लिखते हैं और किससे है उसके बाद में लिखते हैं। देखो यहाँ 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, मतलब नॉर्थ में है ना, ये नॉर्थ की ओर है ना, बट नॉर्थ की ओर है किससे है, ईस्ट से नॉर्थ की ओर है, ईस्ट से नॉर्थ की ओर है। तो देखो जहां जिससे नॉर्थ की ओर, जिससे होगा उसको बाद में लिखेंगे और जिधर होगा उसको पहले लिखेंगे। मतलब यहाँ देखो किधर है ये 30 वेस्ट की ओर, तो लिखेंगे कितना डिग्री एंगल पे, 37 डिग्री एंगल पे, 37 degree west, west of south. South से, इस साउथ से 37 डिग्री है वेस्ट की ओर है ना, वेस्ट की ओर इधर वेस्ट की ओर जा रही है ना 37 डिग्री पे, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना, जिधर है उधर पहले लिखेंगे और किससे है उसको बाद में लिखेंगे। तो ये माइंड में रखना, जिधर है पहले और किससे है उस, उसको बाद में लिखेंगे। तो ये लैंग्वेज के फॉर्म में लिखा देते हैं। देखो लिख लो यहाँ पे, जिधर है वो पहले आएगा, आएगा, किससे है वो बाद में आएगा, लिख लो ऐसे, ठीक है। मतलब जिधर की ओर जा रहा है वो पहले आएगा, किससे जा रहा है और कितना जा रहा है वो बाद में आएगा। मतलब एंगल को हम लोग तो पहले लिखेंगे, लिखने का तरीका एंगल को पहले लिखेंगे और किधर जा रहा है उसके बाद लिखेंगे और किससे है उसके बाद और लिखेंगे, सबसे लास्ट में ये लिखेंगे। तो ये लिखने का तरीका है और इसका क्या मीनिंग है ये समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। तो मान लो हम लोग को कोई एक अदर एंगल ले लेते हैं, ये थीटा है, इसको कैसे लिखेंगे, इसको कैसे लिखेंगे, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे theta degree angle. Theta degree angle किधर है, theta, theta, theta degree north, north की ओर है और जिससे एंगल बना रहा है वो बाद में आएगा, नॉर्थ ऑफ वेस्ट। ये जनरल तरीका हो गया लिखने का। आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा, कुछ और प्रैक्टिस कर लो। 53 डिग्री है, ठीक है, 53 डिग्री किधर है, साउथ की ओर, किससे है, ईस्ट से, तो इसको क्या लिखेंगे, 53 डिग्री, मतलब जिधर है वो पहले आएगा, मतलब साउथ में है ये 53 डिग्री साउथ, साउथ की ओर जा रहा है of east, 53 degree south of east. ये लिखने का तरीका है और ये रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर से पहले आपको आना चाहिए, क्योंकि बहुत बार लैंग्वेज के फॉर्म में जब रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर पढ़ेंगे हम लोग, तो लैंग्वेज के फॉर्म में दे दिया गया होगा, अगर आपको ये लिखने और ये समझने नहीं आएगा तो आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो एक बार और प्रैक्टिस करवा देंगे और आई थिंक इसके बाद आप लोग को समझ में आ जाएगा। और ये चीज़ आप लोग करके देखो, वीडियो को पॉज करके आप लोग करके देखो कि आप लोग लिख पा रहे हो न, या नहीं लिख पा रहे हो, नहीं तो पीछे जा करके फिर से देखना, क्योंकि ये एक दो बार देख, अगर शुरुआत में अगर आप पढ़ रहे हो ना तो एक दो बार देखने के बाद ये क्लियर होगा और ऐसा क्लियर होगा कि आपके माइंड में बैठ जाएगा। तो देखो इस बताओ आप, आ, इस बार थोड़ा, ठीक है, ये क्या है, ईस्ट होगा, ये नॉर्थ होगा, ये वेस्ट होगा, ये साउथ होगा। इसको क्या लिखोगे, 25 डिग्री, ठीक है। बताओ सबके लिए, बताओ सबके लिए डायरेक्शन उसको लिखो, रिप्रेजेंट करो, ये इसका मीनिंग क्या हुआ देखो, और वीडियो पॉज करके करना, हम बता रहे हैं बट आप लोग वीडियो पॉज करके लिखना। देखो इसको क्या लिखेंगे, देखो ये इधर किधर की ओर जा रहा है, ईस्ट की ओर जा रहा है, ईस्ट की ओर जा रहा है, तो 70 डिग्री ईस्ट, ईस्ट ऑफ किससे, नॉर्थ से, तो ये नॉर्थ हो जाएगा।
ठीक है, ठीक इसी तरह ये देखो ईस्ट जा रहा है, ईस्ट की ओर है और कितना है 25 डिग्री है, और किससे है, साउथ से, तो इसको क्या लिखेंगे 25 degree east, east of south. ठीक है, ठीक इसमें देखो ये किधर है, साउथ में है और किससे है, वेस्ट से है, तो कितना डिग्री है 80 डिग्री साउथ ऑफ वेस्ट, मतलब साउथ में 80 डिग्री है वेस्ट से, साउथ में 80 डिग्री है वेस्ट से, और इसका मतलब हो गया 70 डिग्री है ईस्ट में, किधर से, नॉर्थ से। इसका मतलब हो गया 25 डिग्री है ईस्ट में, किससे, अपना साउथ से। आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा और ये क्लियर हो गया होगा। इससे इस चीज़ को आप लोग बहुत ध्यान से समझ लेना, क्योंकि लैंग जो वेक्टर के क्वेश्चन में ये चीज़ डायरेक्ट दिया हुआ रहता है और बहुत जगह दिया हुआ रहता है, यहीं पे नहीं, आपको किसी का मोशन निकालना हो, किसी का फाइनल पोजीशन निकालना हो, कितना डिस्टेंस हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ, उस सब चीज़ में इसका यूज होगा, काइनेमेटिक्स में भी इसका यूज होगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान से पढ़ना और ध्यान से समझना, ठीक है। आई थिंक आपको इतना आ गया होगा। अब देखो, अब हम लोग अपना जो मेन टॉपिक है आज का, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर पे आएंगे। रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर अब आपको समझ में बहुत ज़्यादा आएगा और रिलेट कर पाओगे बहुत चीज़ को, ठीक है। तो रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर देखो, हेडिंग दो, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, ठीक है। सबसे पहले रिजोल्यूशन पढ़ने से पहले एक चीज़ देखो, मान लो ये अगर अपना राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है और ये थीटा है, इसका जो एंगल है ये जो बेस के साथ हाइपोटेनस बना रहा है ये थीटा डिग्री है, और ये जो है इसका अगर मान लो हमारा जो हाइपोटेनस है वो ए है, तो राइट एंगल ट्रायंगल में जो पता होगा आप लोग को, जो एंगल के सामने का जो साइड होता है वो परपेंडिकुलर होता है, इसको परपेंडिकुलर होता है। ये क्या होगा, इसके बाद बेस हो जाता है ये, और रिमेनिंग जो है ये हमारा क्या हो जाता है, हाइपोटेनस हो जाता है, लार्जर साइड जो हो जाता है राइट एंगल ट्रायंगल में, तो लार्जर साइड जो होता है वो हाइपोटेनस होता है। एंगल के सामने का जो साइड होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये चीज़ लिख लेना अगर नहीं पता हो तो। एंगल के सामने का जो साइड होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। यहाँ पे लिख लो, एंगल के सामने का साइड परपेंडिकुलर, साइड पी होता है, परपेंडिकुलर होता है, इसका मतलब ये होता है, ठीक है, लिख दिया यहाँ पे।
the side, ये क्या हो गया, परपेंडिकुलर। अब देखो तो राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग साइन थीटा क्या लिखते हैं, sine theta perpendicular by hypotenuse होता है एच, ठीक है। अगर इसका लेंथ ए है हमारा तो इसको डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, इसको ये एच हमारा एच इक्वल टू ए ले लो, here hypotenuse is of a length, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसको डायरेक्ट यहाँ पे ए लिख देते हैं, ठीक है। तो इस केस में हम लोग पी को क्या लिख सकते हैं, P equal to A sine theta ऐसे लिख सकते हैं। मतलब अगर ये पता हो तो हम लोग पी ये निकाल सकते हैं परपेंडिकुलर वाला साइड, तो ये कितना हो जाएगा P equal to that will be A sine theta. ठीक इसी तरह कॉस थीटा क्या होगा, बेस बाई हाइपोटेनस, तो बेस क्या होगा बी, हाइपोटेनस कितना है ए, तो बी क्या हो जाएगा ए कॉस थीटा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा A cos theta, A cos theta. ये इतना समझ में आया आपको लोग को, ठीक है। तो एक चीज यहां पे ध्यान दो कि जो ये हमारा हाइपोटेनस था, अगर इसको अगर हम लोग रिजॉल्व कर रहे हैं, मान लो ये अगर वेक्टर होता, मान लो ये हमारा अगर कोई वेक्टर होता ऐसे, तो ये भी एक कोई वेक्टर आता और ये भी कोई एक वेक्टर होता, ठीक है। तो जब ये रिजॉल्व करके किए थे हम लोग, जब रिजॉल्व किए इसको यहाँ पे, रिजॉल्व नहीं, ये र-, देखो एक्चुअल में ये क्या आया, कुछ इस टाइप से आया, B equal to A cos theta. और जब रिजॉल्व करते हैं, एक्चुअल इसका मीनिंग जो होता है फिजिकल मीनिंग, मतलब ये जो ए है, जो ये ए है, ये इसका जो कंपोनेंट होगा, जो इसका कंपोनेंट होगा इस, अ, इस के अलोंग, बेस के अलोंग, ये क्या होगा ए कॉस थीटा। तो आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, आपको हमेशा ध्यान में रखना है जिसके साथ एंगल होगा, जिसके साथ एंगल बनाएगा उसके साथ कॉस का आएगा, और अदर वाला जो आ जाएगा वो साइन का आएगा, ठीक है। अगर किसी भी वेक्टर को भी अगर रिजॉल्व करना हो तो यही उसके साथ मेथड, अ, तरीका होगा। और एक चीज़ और इसके बाद और समझ में आएगा, एक मिनट आप थोड़ा ध्यान देना। तो देखो ये क्या हुआ कि ये हमारा क्या हो गया, एक कॉस थीटा आ गया, ये ए साइन थीटा आ गया, आ गया। तो इसका एक्चुअल मीनिंग ये हुआ कि ये जो हाइपोटेनस था इसका दो कंपोनेंट, ये दो कंपोनेंट था, एक तो ये बेस, एक परपेंडिकुलर। और रिजॉल्व भी जो करेंगे हम किसी वेक्टर का तो उसका दो कंपोनेंट, कंपोनेंट हैगा और दोनों कंपोनेंट एक दूसरे से परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। तो एक तो इधर की ओर होगा, <clears throat> जो हमारा एक एक्सिस लेंगे, एक एक्स, एक मान लो सपोज दैट एक्स और वाई लेते हैं, तो एक एक्स एक्सिस के अलोंग लेंगे, एक, एक वाई एक्सिस के अलोंग। अगर इसको हम लोग एक्स लेते हैं और इसको वाई लेते हैं तो देखो, देखो इस केस में एक एक्स एक्सिस के अलोंग आया और एक वाई एक्सिस के अलोंग आया।
ठीक है, इसका दो कंपोनेंट आ गया, तो एक एक्स में आया एक वाई में आया, ठीक है। तो ये एक्चुअल में क्या हुआ है, ये जो हमारा हाइपोटेनस था, ये जो लेंथ था, इस लेंथ का दो कंपोनेंट आया, एक इधर की ओर आया और एक इधर की ओर आया, ठीक है। ये एक इधर की ओर आया, एक इधर की ओर आया। और सिंपल सा बात है, सीधी बात बताएं तो इसका एक्चुअल मीनिंग क्या हुआ कि अगर यहाँ से लाइट बारो, यहाँ से जो लाइट बारो, तो यहाँ से जो लाइट बारोगे तो ये लेंथ मिलेगा, तो इसका प्रोजेक्शन हो गया ये, और इसका जो प्रोजेक्शन हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे होगा, इस इधर से अगर लाइट बारोगे तो ये इधर, इधर की ओर, ये सारा, तो इस ये कुछ ये मिलेगा तुमको, और उसका लेंथ होगा ए साइन। और जब ये ऊपर से लाइट मारोगे वर्टिकल डायरेक्शन में नीचे की ओर, तो ये मिलेगा ए कॉस थीटा। तो देखो इतना आपको ज़्यादा ये नहीं करना है, बस आप हमेशा ध्यान रखना कि जिस भी एक्सिस के साथ किसी भी, किसी भी वेक्टर का अगर रिजॉल्व कर रहे हो तो एक्सिस के साथ, जिस अगर मान लो ये एक्सिस है तो एक्सिस के इसके साथ एंगल बना रहा है तो उसका जो कंपोनेंट आएगा वो कॉस के साथ आएगा, और दूसरा जो कंपोनेंट आएगा साइन के साथ आएगा। और क्यों आया है, क्योंकि ये जो वो जो हम लोग कंपोनेंट तोड़ते हैं ना, वो एक राइट एंगल ट्रायंगल के फॉर्म में आता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, और इसको जो अभी हम बताएंगे ये ज़्यादा क्लियर होगा अभी आपका, ठीक है। तो अब थोड़ा ध्यान रखना, और ये चीज़ ये ध्यान रखना कि जो हमारा जो <clears throat> हाइपोटेनस था ये इस बेस के साथ एंगल थीटा था इसका, ठीक है। तो दैट्स वाई बेस के साथ एंगल इसका थीटा था, तो ये कॉस थीटा का टर्म आया था। और अदर वाला जो परपेंडिकुलर है इसके साथ एंगल क्या था, 90 माइनस थीटा, तो वो कितना आया था, साइन थीटा का टर्म आया था, ठीक है। तो ये चीज़ माइंड में थोड़ा ध्यान रखना, अभी वेक्टर के का जो रिजोल्यूशन है ये बताएंगे। और ये एक्चुअल में आया है यहीं से, यही इसका एक रूल है, राइट एंगल ट्रायंगल से ही आया है वो, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल से ही आया है। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो कोई वेक्टर ऐसे है, ये ए है, ए वेक्टर है, ए वेक्टर है, और ये थीटा डिग्री पे है, ये एक्स ले लो और ये वाई ले लो। तो देखो इसका एक, इसको कंपोनेंट ब्रेक करने का मतलब क्या होगा, एक कंपोनेंट इधर लेके आएंगे और एक कंपोनेंट इधर लेके आएंगे। जैसे अभी देखे थे आप लोग, हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल लिए थे ना, एक क्या आया था, इधर की ओर आया था। अगर ये ए था तो ये कितना आया था, एक कॉस थीटा आया था, और ये कितना आया था, ए साइन थीटा परपेंडिकुलर। इस केस में भी कुछ इस तरह से ही होगा, और वही चीज़ है, क्योंकि एक ये जब हम लोग रिजॉल्व करते हैं परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, तो ये दोनों मिलके क्या बनाता है एक, जब इसको दोनों को मिला देंगे एंड को तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता है। या इस, ये देखो इसको एक रिजॉल्व किया और इसके एक रिजॉल्व किए, ये जो आया इस दोनों को अगर मिला दिए तो क्या बनाया हमारा, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल में जो बेस होता है ये क्या आता है, अगर हाइपोटेनस पता हो तो एक कॉस थीटा होता है और ये ए साइन थीटा होता है। तो देखो अगर इसको हम लोग रिजॉल्व करने का मतलब होता है कि एक एक्सिस के अलोंग और दूसरा उस एक्सिस पे परपेंडिकुलर। देखो तो एक ये एक्सिस एक्स के अलोंग और एक वाई के अलोंग, इसका दो कंपोनेंट होगा।
ऐसे एक एक्स के अलॉन्ग और एक वाई के अलॉन्ग, कुछ इस टाइप से होगा, ठीक है। तो देखो जो हमारा ये, अगर ये थीटा है तो ये परपेंडिकुलर होगा, तो परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट क्या आ जाएगा, ए साइन थीटा। अगर ये पहले स्मॉल ए था, that's why small A sine theta आया था, बट ये अब क्या है, क्या ए वेक्टर है, वेक्टर के फॉर्म में है, तब इसको हम लोग वेक्टर के फॉर्म में लिखेंगे, ये आ जाएगा वेक्टर ए साइन थीटा। इसी तरह देखो ये क्या आ जाएगा, वेक्टर ए कॉस थीटा, ठीक है। आपको सीधा सा ध्यान रखना है, जिसके साथ एंगल बना रहा हो उस जिस एक्सिस के साथ एंगल बना रहा हो, तो उस केस में अगर उसी एक्सिस के साथ हम लोग अगर रिजॉल्व करते हैं तो कॉस थीटा का टर्म आता है, और दूसरे एक्सिस के साथ क्या आता है, साइन थीटा का टर्म आता है। मतलब दूसरा एक्सिस क्या, उस एक्सिस के परपेंडिकुलर। मतलब अगर ये देखो ये एंगल किसके साथ बना रहा है, एक्स के साथ थीटा, तो एक्स के अलॉन्ग जो कंपोनेंट आया है ये ए कॉस थीटा आया, और दूसरा एक्सिस जो है इस एक्स के परपेंडिकुलर है, मतलब वाई एक्सिस है, तो वाई के अलॉन्ग जो टर्म आएगा यहाँ पे ए साइन थीटा आएगा, ठीक है। तो ये समझ में आपको इतना आना चाहिए। और ये कहाँ से आया है, बस यही राइट एंगल ट्रायंगल में जो रिजॉल्व करते हैं, हाइपोटेनस पता हो तो हम लोग कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं, और उसका लाने का तरीका यही है, ठीक है, लाने का तरीका यही है। तो आपको ये आ जाएगा और ये आ जाएगा। आई थिंक आपको इतना पता हो गया। और देखिए अभी हम लोग और भी जो डाउट्स है अभी करवाएंगे आप लोग से, तो देखिए आप लोग लिखिए उसको कैसे लिख सकते हैं। और इसी केस में अगर मान लो ये थीटा ये ना देके, अगर ये थीटा ये अगर ये थीटा होता और ये थीटा है तो ये क्या हो जाएगा, 90 माइनस थीटा। इसके इस एंगल को यूज करके भी निकाल सकते हो आप। देखो ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है, ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा। तो देखो ये एंगल किसके साथ बना रहा है, वाई एक्सिस के साथ, तो वाई में जो कंपोनेंट होगा, वाई कंपोनेंट, वाई कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, जिसके हम क्या बात किए थे, जिसके साथ एंगल बनाएगा उस एक्सिस के, उस एक्सिस के साथ अगर कंपोनेंट रिजॉल्व करोगे तो वो किसके साथ क्या आएगा, कॉस थीटा का टर्म आएगा, ठीक है। तो इस केस में देखो वाई के साथ एंगल बना रहा है तो वाई के साथ टर्म क्या आएगा, A sine cos, sorry cos. अब एंगल थीटा नहीं होगा 90 माइनस, क्योंकि वाई के साथ जो एंगल बना रहा है 90 माइनस थीटा। आप लोगों को पता होगा जो कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, ये पता होगा, ट्रिग्नोमेट्री में पढ़े होंगे आप लोग। तो ये क्या हो जाएगा, ए वेक्टर साइन थीटा, ठीक है। और उसी तरह इसका जब वाई एक्सिस में कंपोनेंट लोगे ऐसे नीचे की तरफ, वाई सॉरी एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो कंपोनेंट होगा ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा vector A sine 90 minus theta, ये कितना हो जाएगा, vector A sine 90 minus theta क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा।
मतलब देख सकते हो आप लोग यहाँ पे कि एंगल किसी के भी साथ लो, बट जो दोनों एक्सिस है अगर परपेंडिकुलर है, दोनों में से किसी भी एक्सिस के साथ एंगल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता फाइनल रिजल्ट में। फाइनल रिजल्ट भी देखो वाई के अलोंग, जब इसके साथ अगर ये एंगल थीटा लिए थे उस केस में भी वाई का कंपोनेंट ए साइन थीटा आया था, और जब अगर हम लोग, जब अगर हम लोग वाई के साथ एंगल 90 माइनस थीटा लिए थे उस केस में भी हमारा जो है वाई कंपोनेंट क्या है ए साइन थीटा आ रहा है और x component A cos theta आ रहा है, और उससे पहले भी जब अगर एंगल हमारा एक्स के साथ था तो उस केस में भी इतना ही आया था। मतलब अगर दो एक्सिस परपेंडिकुलर हो, ठीक है, और अगर दो एक्सिस परपेंडिकुलर हो और उस पर अगर वेक्टर का रिजोल्व, रिजोल्यूशन करना हो आप लोग को, रिजॉल्व करना हो वेक्टर को उसके अलोंग, तो एंगल किसी भी एक्सिस से लो, एंगल किसी भी एक्सिस से लो, जो उसका जो कंपोनेंट है उसके फाइनल रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, उसका इसका जीता जागता जागता ये उदाहरण आपके पास है। बट ये ध्यान रखना जो एंगल लिए थे जिस एक्सिस के साथ वही एंगल, ऐसा नहीं कि इसके साथ ले रहे हो तो ये थीटा ले लेना, नहीं बिल्कुल नहीं। अब जो ये एंगल है ये 90 माइनस थीटा, ये है वाई एक्सिस के साथ एंगल, ठीक है, ये था एक्स एक्सिस के साथ, बट रिजल्ट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमेशा ध्यान रखना कि जिस भी एक्सिस, एक्सिस के साथ, ये एक माइंड में रखो, जिस एक्स, ये शॉर्ट ट्रिक है या माइंड में अपना ध्यान एज ए रिमेंबर करने के लिए आप लोग याद कर सकते हो, जिस एक्सिस के साथ अगर कोई भी वेक्टर या कोई भी लाइन एंगल बना रहा है, अगर उसका रिजॉल्व करना है उसको उसी एक्सिस के अलोंग, तो कॉस का टर्म आएगा, और दूसरा एक्सिस जो उस वाले एक्सिस पे परपेंडिकुलर है तो वो उसके साथ क्या आएगा, साइन का टर्म आएगा। तो देख सकते हो यहाँ थीटा, एक बार फिर बता रहे हैं आप लोगों को, देखिए यहाँ थीटा एक्स, एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है, दैट्स वाई जो इसका कंपोनेंट आया है इस वेक्टर का ए कॉस थीटा आया है, और दूसरा जो इस एक्सिस के एक्स के परपेंडिकुलर है उसके अलोंग क्या आया है, क्या आया है, ए साइन थीटा। तो ये माइंड में इतना ध्यान रखना, और अब किसी भी वेक्टर को रिजॉल्व कर सकते हो। देखो देखो अगर ये फाइव है, इसका फाइव वेक्टर ले लो कुछ, या मैग्नीट्यूड ही लेके चलो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये थर्टी डिग्री है तो इसके अलोंग इसका एक्स और वाई कंपोनेंट रिजॉल्व करो। तो एक्स कंपोनेंट क्या होगा, एक्स कंपोनेंट क्या होगा, एक्स कंपोनेंट क्या होगा बताओ, क्या बात किए थे, क्या बात किए थे हम लोग कि एंगल किसके साथ बना रहा है, एक्स एक्सिस के साथ। तो इसका जो एक्स एक्सिस के अलोंग जो कंपोनेंट आएगा वो कॉस के टर्म में आएगा, मतलब एक्स एक्सिस के साथ जितना एंगल बना रहा है उसके साथ कॉस का टर्म आएगा। मतलब ये फाइव का ले रहे हैं, इसका अगर ये लेंथ फाइव है तो ये कितना हो जाएगा, फाइव फाइव कॉस थर्टी, कॉस थर्टी कितना होता है? रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा? Five root three by two. ये जो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो कंपोनेंट आएगा उसका मैग्नीट्यूड है, ये, ये मैग्नीट्यूड अभी ले रहे हैं हम, ठीक है, बट डायरेक्शन तो पता ही है कि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, तो ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग आया। फिर ठीक इसी तरह वाई एक्सिस के along Y axis, Y component, Y component जो होगा वाई एक्सिस के अलॉन्ग होगा, तो वाई कंपोनेंट कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा वाई के अलॉन्ग। देखो कॉस का टर्म इसके साथ आ गया, मतलब जिस एक्सिस के साथ हम लोग एंगल था उस एक्सिस के साथ क्या होगा, एक्स का कंपोनेंट आ गया। तो अदर एक्सिस मतलब जो एक्स पे परपेंडिकुलर है वाई एक्सिस, इसके साथ कंपोनेंट आ जाएगा five sine thirty, sine thirty half हो जाता है तो फाइव बाई टू, ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, इसका मैग्नीट्यूड टू पॉइंट फाइव आएगा। मतलब जो इसको रिजॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा फाइव रूट थ्री, इसको लिख सकते हो two point five root three, और ये हो जाएगा हमारा टू पॉइंट फाइव, ये दो आ जाएगा हमारे पास, और ये वाई था, ठीक है। देखो कैसे रिजॉल्व करना। और ठीक इसी तरह अगर ये थर्टी डिग्री मालूम हो आपको, थर्टी डिग्री मालूम हो आपको, तो इसको क्या करोगे, ये सिक्सटी लोगे, इससे भी करके देखो, इससे जब करोगे ये एंगल लेके, तो ये एंगल अब किसके साथ है, वाई एक्सिस के साथ, तो वाई के कंपोनेंट क्या आ जाएगा, कॉस के साथ आएगा, क्योंकि एंगल अब किसके साथ है, वाई एक्सिस से बना रहा है, तो ये इसके साथ क्या हो जाएगा, five cos sixty, five cos sixty कितना होता है, हाफ, तो ये टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। और एक्स का कंपोनेंट कितना हो जाएगा, एक्स का कंपोनेंट देखो ये कितना आ जाएगा, ये साइन का टर्म आ जाएगा, five sine sixty, sine sixty कितना हो जाएगा, रूट, यही होगा। देखो कोई फर्क पड़ रहा है रिजल्ट पे। पहले भी हमारा जो एक्स का कंपोनेंट था, अगर एंगल इस एक्सिस, एक्स एक्सिस के साथ ले रहे हैं तो उसमें भी एक्स और वाई का कंपोनेंट यही आ रहा था, टू पॉइंट फाइव रूट थ्री और टू, टू पॉइंट फाइव। जब एंगल हम लोग वाई एक्सिस के साथ सिक्सटी डिग्री ले रहे हैं तो उस केस में भी वाई का कंपोनेंट कितना है, two point five, two point five देखो, और एक्स का component two point five root three और टू पॉइंट फाइव रूट थ्री। मतलब एंगल किसी भी एक्सिस से लो, रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो कंपोनेंट आएगा वो सेम ही आएगा, ठीक है। बट ये चीज़ ध्यान रखना, वो दोनों एक्स जो एक्सिस है वो दोनों एक्सिस जिससे एंगल ले रहे हो तुम, वो दोनों एक्सिस म्यूचुअली परपेंडिकुलर होना चाहिए, ठीक है, तब ये हो सकता है। ऐसा नहीं कि अब ये तुम इसके साथ ले लो, एक जेड एक्सिस के साथ ले लेना, ऐसा नहीं, मत, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तब उस केस में फिर ये चीज़ चलेगा एक्स और जेड में। आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा।
अब देखो एक जो अभी पूरा हम लोग एंगल मतलब उसमें डायरेक्शन लिखने का तरीका बताए थे, उस तरह अगर गिवन हो और उसमें पूछा जाए आपसे कि find X and Y component of Y component of vector, मतलब आप लोग को दिया हो कोई भी कोई लोकेशन है किसी भी आदमी का या कोई जा रहा है, उसका लोकेशन है 35 degree east, east of north, 35 degree east of north. तो आप लोग से इस केस में पूछ रहा है find, find X and Y component of components of this vector. Obvious है ये जो 35 डिग्री ईस्ट ऑफ, uh, नॉर्थ है और मान लो डिस्टेंस ले लो इसका कितना है 25, 10 मीटर, 10 मीटर, 10 मीटर 35 degree east of north, मतलब वो जो लेंथ एरो ले रहे थे वो हमारा क्या है twenty, ten metre 35 degree north of east है, इतना डिस्टेंस पे है, ठीक है। मतलब ये कुछ इस टाइप से है। देखो ये क्या होगा, ईस्ट होगा और ये क्या होगा, नॉर्थ होगा, और ये इतना दिया हुआ है यहाँ पे कि 10 मीटर के डिस्टेंस, 10 मीटर है इसका ओरिजिन से, और, और कितने पे है 35 डिग्री ईस्ट है, और कहाँ से, नॉर्थ से, मतलब ईस्ट है नॉर्थ से, नॉर्थ जिससे एंगल बनाता है वो बाद में आता है, आपको पता होगा और हम बताए भी हैं। तो ये 35 डिग्री है, और इसका जो ये डिस्टेंस है ओरिजिन से, ये ओरिजिन से डिस्टेंस है, ओरिजिन से डिस्टेंस है, ये कितना है 10 मीटर। तो इसका कंपोनेंट रिजॉल्व करना है, तो ये क्या हो जाएगा, अब देखो हम क्या बात किए थे, जिस भी एक्सिस के साथ जो एंगल बना रहा हो कोई भी वेक्टर, अगर उस एक्सिस के अलोंग आपको रिजॉल्व करना है तो कॉस का टर्म आता है, तो ये 10 है तो ये इसके साथ क्या आ जाएगा 10 कॉस 35, और दूसरा एक्सिस जो पहले वाले एक्सिस से परपेंडिकुलर है तो उसके साथ जो टर्म आ जाएगा ये आ जाएगा 10 साइन 35 डिग्री, ये आ जाएगा, बस यही हो जाएगा, ठीक है। तो आपको वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का तरीका पता होना चाहिए, वेक्टर के डायरेक्शंस को कैसे समझना है वो पता होना चाहिए, वेक्टर को रिजॉल्व करने का तरीका वो पता होना चाहिए। आप कैसे भी रिजॉल्व कर सकते हो, ठीक है, आप कैसे भी रिजॉल्व कर सकते हो। ये भी चीज़ बता दिए, अगर एंगल के, अ, डायरेक्शन अगर लैंग्वेज के फॉर्म में कुछ इस टाइप से लिखा हो 35 डिग्री नॉर्थ इतना, तो उस केस में एक्स और वाई कंपोनेंट कैसे निकालेंगे, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। देखो इसी तरह क्वेश्चन आता है, देखो एक क्वेश्चन है, करो तुम लोग, वीडियो को पॉज करके करना। ये है, आ, 20 डिग्री और ये है 5 मीटर, इसका जो वेक्ट-, जो वेक्टर है इसका मैग्नीट्यूड, <clears throat> फाइव मीटर है। इस केस में एक्स और वाई कंपोनेंट क्या करोगे? फिर से वही चीज़, अगर ये एक्स वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस एक्सिस है तो इस केस में क्या होगा, वाई का कंपोनेंट किधर होगा, नीचे की तरफ होगा, और कितना होगा ये वाई वाला कंपोनेंट, ये कित, कितना हो जाएगा। देखो ये जो वेक्टर है किसके साथ एंगल बना रहा है, वाई एक्सिस के साथ, तो ये कितना हो जाएगा, कॉस का टर्म आएगा इसके साथ, तो फाइव कॉस ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। देख रहे हो फिर यहाँ से जिसके साथ एंगल बना रहा है उसके साथ कॉस का टर्म आ रहा है, और ये चीज़ क्यों आ रहा है, जस्ट आपको याद करने के लिए बता दिए हैं कि जिसके साथ एंगल बनाएगा ये कॉस का टर्म आएगा। यो ये जो आया कहाँ से है, वही राइट एंगल ट्रायंगल वाले से, ठीक है। जो हाइपोटेनस हमारा था, ये अगर ए था तो देखो अगर ये थीटा डिग्री बेस के साथ बना रहा है तो उस केस में जो ये आ रहा था ये कितना आ रहा था, ए कॉस थीटा आ रहा था, तो यहीं से आया है, और ये पी है तो ये ए साइन थीटा आ रहा था, और ये बेस था, ठीक है। और इसको हम लोग एज ए रिजल्ट इसको ऐसे याद कर रखेंगे कि अगर जिसके साथ एंगल बनाएगा वो क्या आएगा, हमारा कॉस का टर्म आएगा। अदर दूसरा एक्सिस जो इसके ऊपर परपेंडिकुलर है उसके अलोंग जो आएगा वो साइन का टर्म आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव साइन टू डिग्री, क्योंकि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता है, ठीक है। ये देखोगे जब इसको शिफ्ट करोगे यहाँ पे तो देखो अगर ये वेक्टर है, हम लोग इससे पहले वाले क्लास में पढ़े हैं कि वेक्टर को हम लोग एक जगह एक प्लेन में एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग डायरेक्शन। अगर ये हमारा इतना अगर वाई कंपोनेंट है तो इसको डायरेक्ट हम लोग शिफ्ट करके यहाँ ले ला सकते हैं, देखो ऐसे। तो देखो ये सारा मिलके क्या बनाया, राइट एंगल ट्रायंगल बनाया। तो राइट एंगल ट्रायंगल में देखो ये अगर हमारा कितना था ट्वेंटी डिग्री, तो इसको अगर ले लोगे तो कितना आ जाएगा एट्टी डिग्री, ठीक है। या तो इसको ट्वेंटी डिग्री ले लो, ये ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। अब देखो इसके साथ अब लेके करो, इसका कंपोनेंट लो, ठीक है, ये ट्वेंटी डिग्री, ये ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा। अब इसको ब्रेक करके देखो ये इतना ही आएगा। ये जो है इसके साथ कितना बनाना, ट्वेंटी डिग्री बनाना है, तो इसका कंपोनेंट इधर कितना आ जाएगा, ये जो है इससे ट्वेंटी डिग्री पे है तो इसके साथ कितना आ जाएगा, ट्वेंटी कॉस, सॉरी फाइव, क्योंकि लेंथ इसका फाइव कॉस ट्वेंटी, ऐसे कर लो या उस तरह से कर लो, इसको राइट एंगल ट्रायंगल बना के कर लो। लेकिन बेटर ये ही है कि आपके माइंड में वो चीज़ फिगर होना चाहिए, ठीक है, ये आपके माइंड में ये फिगर होना चाहिए कि राइट एंगल ट्रायंगल से आया है, बट आप रिजल्व ऐसे ही कर सकते हो। जिसके साथ जिस एक्सिस के साथ एंगल बनाएगा उसके साथ कॉस का टर्म लेना, दूसरा एक्सिस जो पहले वाले एक्सिस से परपेंडिकुलर है उसके साथ क्या ले लेना, साइन का टर्म लेना, ठीक है। आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा। किसी भी वेक्टर का आप लोग रिजॉल्व कर सकते हो किसी भी एक्सिस के अलोंग। एक चीज़ और, एक चीज़ और, हम लोग जो कोऑर्डिनेट एक्सिस लेते हैं, क्या कोऑर्डिनेट एक्सिस हमेशा एक्स और वाई कुछ इसी टाइप से लेंगे क्या? कुछ इस, इसी टाइप से लेंगे क्या हमेशा? बिल्कुल नहीं। आप कोऑर्डिनेट एक्सिस कैसे भी ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे ले सकते हो।
कैसे भी ले लो, बट जो x और y और z है वो परपेंडिकुलर होना चाहिए म्यूचुअली। आप किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हो, किसी भी तरीके से घुमा के x और y एक्सिस को घुमा के रख सकते हो। ऐसे ले लो आप x, ऐसे ले लो, ऐसे ले लो, ठीक है, कैसे भी ले लो, बट ये जो x और y है हमेशा परपेंडिकुलर रहना चाहिए। अगर z होगा तो z भी, बट किसी भी तरीके से लिख सकते हो आप। इसको ऐसे लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट x और y परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। अब ऐसा मत कर देना, एक x इधर ले लेना, ये x और इसको y, ये गलत हो जाएगा। क्यों कि x और y और z तीनों जो है म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है हमेशा, बट किसी भी एंगल पे उसको ले सकते हो, किसी भी डायरेक्शन में आप ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। We are free to choose coordinate axis, ठीक है, but the all the three axis should be mutually perpendicular. ये चीज माइंड में रखना। हम लोग एक्सिस जो है किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हैं, एक्सिस किसी भी डायरेक्शन में, जो कंप्लीट कोऑर्डिनेट सिस्टम है इसको किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हैं, but all the three axis should be perpendicular to each other, ठीक है। ये चीज हमेशा, क्योंकि ये प्रूफ्ड है कि ये हमेशा रहेगा। आप ऐसे नहीं कर सकते कि एक्स और वाई एक्सिस के बीच में कुछ एंगल ले लोगे, ये हमेशा एंगल 90 डिग्री होगा एक्स वाई और जेड के बीच में, तीनों के म्यूचुअली, ठीक है। और बट जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है उस पूरा कोऑर्डिनेट सिस्टम को किसी भी एंगल पे घुमा के रख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे, ठीक है। और हम लोग देखेंगे भी क्वेश्चन में, जब इंक्लाइन प्लेन में आएंगे तो देखो इंक्लाइन प्लेन के अलॉन्ग एक्स मानेंगे, फिर उसके ऊपर परपेंडिकुलर मानेंगे, उसको वाई मानेंगे, ठीक है। तो हम लोग अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग कोऑर्डिनेट एक्सिस जो है चूज करेंगे, बट एक्स और वाई और जेड तीनों परपेंडिकुलर हमेशा होगा एक दूसरे के ऊपर, ये हमेशा सही है और रहेगा, इसमें कोई हेरफेर नहीं होगा, ठीक है। आई होप कि आप लोग को इतना समझ में आया होगा कोऑर्डिनेट एक्सिस कैसे लेना है हम लोग को। डायरेक्शंस का जो लिखा होता है ये इसके फॉर्म में है, नॉर्थ ईस्ट के फॉर्म में, उसको उसका मीनिंग क्या होता है, उसको कैसे चूज करना है और उसको यूज करके कैसे हम लोग रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर कर सकते हैं, मतलब वेक्टर को रिजॉल्व कर सकते हैं। वेक्टर रिजॉल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, आपको कुछ नहीं करना है। अगर उसका अगर शॉर्टकट क्या है, शॉर्टकट यही है कि जिसके साथ एंगल बनाएगा उसके साथ आप उसको कॉस का टर्म ले लो, अदर वाले के साथ, अदर जो एक्सिस है उसके साथ क्या ले लो, परपेंडिकुलर ले लो। दोनों जो कंपोनेंट आता है एक्स और वाई, वो क्या आता है, परपेंडिकुलर आता है एक दूसरे से। तो ये चीज़ आपके माइंड में ध्यान रखना। और जब एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर होगा तभी ये चीज़ हम लोग कर, कर सकते हैं कि एक्स के साथ एक्स होगा और दूसरे के साथ वाई होगा। और जो कंपोनेंट हम लोग ब्रेक करते हैं हमेशा म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस के अलॉन्ग ब्रेक करते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। ऐसा नहीं कि किसी भी डायरेक्शन में ले लो, एक एक्स के ले लो, एक एक्स से थर्टी डिग्री पे ले लो, नहीं, हम लोग जो कंपोनेंट ब्रेक करेंगे हमेशा जो एक्सिस लेंगे एक्सिस, वो एक्सिस म्यूचुअली परपेंडिकुलर होना चाहिए, और जो कंपोनेंट्स आएगा वो कंपोनेंट्स भी एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। कंपोनेंट्स का जो डायरेक्शन है, आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। अगर सही लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए सेशन के साथ।